हाय फ्रेंड्स, तो आज हम सीखने वाले हैं ms word में टेबल कैसे बनाते हैं। टेबल बनाने के लिए हमें सबसे पहले ms word को ओपन करना होगा। ओपन करने के लिए देखिए हम यहाँ पर डेस्कटॉप पर आइकॉन दिखाई दे रहा है हमारा ms word का, तो हम इसे डबल बार क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर टैब दिखाई देते हैं, home tab, info tab, page layout tab, refreshing tab, mailing tab, review और व्यू टैब। हमको जाना है इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद हमें नीचे ऑप्शन दिखाई देता है टेबल का। बाएं से दाएं तरफ जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहे हैं इसको कॉलम्स की संख्या बोला जाता है, और जो ऊपर से नीचे की तरफ जो बॉक्स आ रहे हैं उनको बोला जाता है रॉ। मैनुअली इसमें 10 कॉलम और 8 रॉ की संख्या मिलती है जिससे आप टेबल्स बना सकती हैं। अगर आपको और ज़्यादा रॉ और ज़्यादा कॉलम चाहिए तो आपको इंसर्ट वाले ऑप्शन में जाना होगा। इंसर्ट वाले ऑप्शन में जाने के लिए हम देखिए यहाँ पर इंसर्ट टेबल करेंगे, टेबल में क्लिक करेंगे पहले, और यहाँ पर इसके बॉक्स के नीचे ही देखिए इंसर्ट टेबल वाला ऑप्शन है ना। इंसर्ट टेबल करेंगे तो इसमें नंबर ऑफ कॉलम्स और नंबर ऑफ रॉ पूछते हैं। तो आपको अब जितनी भी कॉलम की ज़रूरत है ना, जितनी रॉ की ज़रूरत है तो आप इसमें से आप ले सकते हैं। ठीक है, नंबर ऑफ कॉलम आपको 6 कॉलम चाहिए, 2 रॉ चाहिए, तो आप उस प्रकार से कॉलम और रो ले सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर ओके करेंगे, देखिए तो ये हमारा क्या टेबल बनके आ जाता है। अब अगर हमें इसमें अगर डाटा एंटर करना है तो डाटा एंटर करने के लिए देखिए यहाँ पर हम स्टूडेंट नेम लिख लेते हैं। अगर आगे जाना तो हम टैब है ना, टैब की का यूज़ करेंगे, और अगर पीछे जाना है तो हमें शिफ्ट के साथ टैब की का यूज़ करना पड़ेगा, तब इसमें ऐसा होता है। फिर देखिए हम इसमें फिल कर लेते हैं। एरो की से भी आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब हमें और कॉलम लेने के लिए टैब की का यूज़ करना पड़ेगा ये, और पीछे जाने के लिए शिफ्ट के साथ टैब की का यूज़ करेंगे। देखिए तो ये हमारा फिर वहीं पर आ जाएगा। इस प्रकार से आप इसमें डाटा एंटर कर सकते हैं। जैसे ही आप टेबल बनाते हैं, टेबल बनाने के साथ साथ आपका डिज़ाइन टैब और Layout tab खुल जाता है। देखिए डिज़ाइन टैब खुलता है तो उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। एक एक करके हम ऑप्शन को देखेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर टेबल स्टाइल मिलती है। टेबल स्टाइल आप बहुत सारे स्टाइल इसमें लगा सकती हैं। टेबल स्टाइल में यहाँ पर मोर में क्लिक करेंगे तो बहुत सारे यहाँ पर मिल जाएगा आपको, जो जिसमें भी आपको लगाना है आप उसमें क्लिक करके लगा सकते हैं। यहाँ पर मॉडिफाई टेबल का ऑप्शन है तो मॉडिफाई भी आप टेबल को कर सकते हैं। हम यहाँ पर सिंपल वाली टेबल ले लेते हैं। इसकी साइड में देखिए लेफ्ट साइड में भी और ऑप्शन है। फिर फर्स्ट कॉलम है तो फर्स्ट कॉलम वाला जो हो रहा है हमारा हाईलाइट होता है ना। लास्ट कॉलम तो लास्ट कॉलम जो हमारी हाईलाइट होती है। इस प्रकार से ये ऑप्शन काम करते हैं। टोटल रो, टोटल रो वाले जो कॉलम वो हमारी क्या हो रही है, हाईलाइट हो रही है। तो हम सिंपल वाले टेबल ले लेते हैं और फिर इसकी राइट साइड में जो ऑप्शन है देखिए बॉर्डर का, तो बॉर्डर हम यहाँ पर लगा ही हुआ है, हमारी बॉर्डर लगा सकते हैं। और फिर ऊपर देखिए यहाँ पर स्टैंडिंग का ऑप्शन है। स्टैंडिंग का ऑप्शन हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपको कलर मिल जाएंगे, आप इसमें कलर कर सकते हैं। यहाँ पर नो कलर में क्लिक करेंगे तो नो कलर भी हो जाएगा। फिर नीचे मोर कलर में क्लिक करेंगे, जो भी आप कलर लेना चाहते हैं यहाँ पर फिल करने के लिए तो हम इसमें फिल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम फिल कर सकते हैं। अभी हम फ़िलहाल में नो कलर कर लेते हैं इसे, तो यहाँ पर नो कलर हो जाएगा। इसके देखिए साइड में ड्रॉ बॉर्डर का ऑप्शन है, तो ड्रॉ बॉर्डर के ऑप्शन में ड्रॉ टेबल इरेज का ऑप्शन आता है। तो ड्रॉ टेबल देखिए हमारा जब टेबल बनाते हैं हम तो उसमें भी ड्रॉ टेबल का ऑप्शन रहता है, हम वहाँ पर से भी टेबल को ड्रॉ कर सकते हैं। इन्फर्ट में जाएंगे, इन्फर्ट में जाने के बाद टेबल में यहाँ पर इन्फर्ट टेबल के साथ ड्रॉ टेबल का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो देखिए हम यहाँ पर आते हैं डिजाइन टैब में और एक टेबल को ड्रॉ करते हैं। टेबल में को ड्रॉ करने के लिए हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा ड्रॉ टेबल में, यहाँ क्लिक कर लेते हैं। देखिए और इसके साथ ही लाइन की स्टाइल यहाँ पर दी हुई है, जो भी लाइन की स्टाइल से आप टेबल को ड्रॉ करना चाहते हैं वो स्टाइल आप इसमें से ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पर लाइन की विड्थ दी हुई है, जितनी मोटाई आप रखना चाहते हैं लाइन की उतनी रख सकते हैं। और यहाँ पर पेन का कलर भी दिया हुआ है, अगर आपको रेड में करना है येलो में करना है तो आप इसमें से लाइन इसमें ले सकते हैं कलर। ठीक है, तो हम यहाँ पर एक टेबल को ड्रॉ कर लेते हैं। आप इसमें जितनी कॉलम आपको चाहिए, जितनी रो चाहिए, अपने हिसाब से इसमें ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ जितनी भी टेबल आपको चाहिए, जितनी कॉलम चाहिए, आप इसको ले सकते हैं। ये हमारा, और इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा इरेज का ऑप्शन है। इरेज यानी हमारा होता है क्लियर करना, मिटाना, है ना, रबड़। तो हम यहाँ पर इसको मिटा देते हैं। ये इस प्रकार से इरेज वाला ऑप्शन यूज़ में हम लेके आ सकते हैं। इसके बाद इसको हटाने के लिए हम इसमें ही क्लिक कर देंगे। फिर नेक्स्ट देखिए Layout tab. Layout tab में हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो एक एक ऑप्शन करके हम इसमें जानेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर सेलेक्ट का ऑप्शन है, तो सेलेक्ट के ऑप्शन से यहाँ पर select cell, select column, select row, select table, बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं। जैसे सेलेक्ट टेबल में क्लिक करते हैं तो पूरी टेबल आपकी सेलेक्ट हो जाती है। सेलेक्ट रॉ करते हैं तो जो भी आप रॉ में रखते हैं, जैसे यहाँ पर हम रखते हैं, जो भी आप रॉ में रखते हैं उसको तो रॉ सेलेक्ट हो जाती है। कॉलम में रखते हैं तो आपकी कॉलम सेलेक्ट हो जाती है।
ये इसके बाद आपको देखिए यहाँ पर हम राइट क्लिक कर लेते हैं कहीं भी बाहर तो ये हट जाएगा। प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन है, प्रॉपर्टीज़ दिखाती है हमारी टेबल्स की। फिर नेक्स्ट रो और कॉलम वाला जो ग्रुप है उसमें आपके बहुत सारे ऑप्शन को देखने को मिल जाएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन है डिलीट का। डिलीट के ऑप्शन में देखिए delete cell, delete column, delete row, delete table का ऑप्शन। जैसे हम डिलीट टेबल करेंगे तो हमारी जो टेबल है वो क्या हो जाती है, डिलीट हो जाती है। हम इसको अंडू कर लेते हैं, कंट्रोल जेड कर लेते हैं तो हमारी जो टेबल है देखिए आ जाएगी। फिर वैसे ही हम यहाँ पर डिलीट सेल कर सकते हैं, डिलीट कॉलम कर सकते हैं, डिलीट रो कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर ये वाली रो को क्या करना है, डिलीट करना है, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और डिलीट रो करेंगे। देखिए तो ये वाली जो रो है हमारी क्या हो गई, डिलीट हो गई है। इसके बाद हम इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं तो क्या हुआ, हमारी टेबल फिर से आ जाएगी। इसके बाद देखिए इन्फर्ट अबाव का ऑप्शन है। इन्फर्ट अबाव का मतलब होता है कि ऊपर की ओर हमारी रो को लेना। अगर हमें रो की ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे यहाँ पर वन लिखा है इसके ऊपर एक रो चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं, इन्फर्ट अबाव कर सकते हैं, जैसे हमने अभी किया। कंट्रोल जेड देखो फिर से करते हैं हम इन्फर्ट अबाव, तो हम यहाँ पर एक रो ले सकते हैं, ये हमारी रो आ गई। फिर इसी तरह से इन्फर्ट ब्लू का ऑप्शन है, तो अगर हमें इसके नीचे रो चाहिए तो हम इन्फर्ट ब्लू करेंगे तो देखिए यहाँ पर इसके नीचे जो अंकित लिखा हुआ वन लिखा हुआ, इसके नीचे हमें क्या है, रो भी आ जाएगी इन्फर्ट ब्लू से। इसी प्रकार से देखिए ये हमारा वन लिखा है, स्टूडेंट नेम लिखा है, इसके इन्फर्ट में कॉलम चाहिए तो हमारी ये कॉलम इन्फर्ट हो जाती है। फिर से हम कंट्रोल जेड करते हैं और फिर इन्फर्ट राइट करते हैं तो यहाँ पर स्टूडेंट नेम वन लिखा है, इसके राइट साइड में हमारी क्या हो जाती है, कॉलम इन्फर्ट हो जाती है। इसी प्रकार से देखिए मर्ज का ऑप्शन है, जैसे हमको इसको मर्ज करना है, इन सभी सेल को एक में कन्वर्ट करना है, एक सेल बनाना है, तो हम यहाँ पर मर्ज का ऑप्शन इसको सबसे पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद देखिए मर्ज सेल दिया हुआ है, हम इसमें मर्ज कर लेंगे तो देखिए ये हमारा क्या हो जाता है, पूरा सेल जो होता है सेलेक्ट होकर मर्ज हो जाता है। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है आपका स्प्लिट सेल का ऑप्शन है। देखिए इस अगर हमें यहाँ पर रो और कॉलम की ज़रूरत पड़ जाती है तो हम यहाँ पर स्प्लिट सेल कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पर दिया हुआ number of column, number of row, फिर वही प्रोसेस आ जाती है। देखिए तो इस सेल के अंदर में आपको कितनी रो चाहिए और कितने कॉलम चाहिए। अगर आपको दो कॉलम चाहिए और एक रो चाहिए तो हम यहाँ पर दो कॉलम और एक रो लेते हैं और उसको क्या कर लेते हैं, ओके कर देते हैं। देखिए तो ये हमारी दो रो हो गई और एक ही हमारी ये क्या है, कॉलम है। तो इस प्रकार से हम इसको स्प्लिट कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा स्प्लिट टेबल का ऑप्शन है। स्प्लिट टेबल का मतलब होता है कि जैसे हम यहाँ पर रखते हैं कर्सर को हमारे और इस पर टेबल कर देते हैं तो ये हमारे जो है बीच से टेबल को क्या कर देता है, काट देता है। अब इसको हमको फिर से जोड़ने के लिए डिलीट बटन प्रेस करेंगे, फिर से इसको जोड़ने के लिए देखिए तो डिलीट बटन प्रेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा ये टेबल जो है हमारी जुड़ जाती है। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो ऑप्शन है हमारा वो ऑटो फिट का है। तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जैसे auto fit content, auto fit window, fix column width. तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर ऑटो फिट करते हैं, इसको हमको करना है डिलीट, तो हम डिलीट कर देंगे। देखिए डिलीट कॉलम तो डिलीट हो गया हमारा। अब ऑटो फिट देखिए, ऑटो फिट सबसे पहले ऑटो फिट कंटेंट करेंगे, देखिए जो पूरा ऑटो फिट हो गया, जितना हमारा कंटेंट है उस हिसाब से क्या हो गया, ये हमारा ऑटो फिट हो गया। ठीक है, पहला ऑप्शन। फिर इसके बाद दूसरा ऑप्शन हमारा auto fit window. Auto fit window में क्या होगा, देखो जितनी हमारी विंडो उस प्रकार से हमारा कंटेंट जो होगा क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। देखिए ये हमारी जो विंडो है, जितना हमारा पेज है उसके हिसाब से हमारा जो कंटेंट है वो क्या हो गया, फिक्स हो गया। तीसरे में देखिए, तीसरा नंबर जो है हमारा, तीसरा जो ऑप्शन है फिक्स कॉलम विथ, इसमें हम क्लिक करेंगे जो हमारी कॉलम है वो हमारी क्या हो जाएंगी, फिक्स हो जाएंगी। ठीक है, इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो ऑप्शन है हमारा सेल का साइज। अब ये यहाँ पर हम रखते हैं कर्सर को और सेल का साइज अगर हमको इसकी हाइट बढ़ाना है तो हम यहाँ पर देखिए हाइट बढ़ा सकते हैं। इसमें जितना सेल का साइज करना है तो हम सेल का साइज इसकी हाइट बढ़ा सकते हैं। और नीचे इसके विथ चौड़ाई अगर बढ़ाना है तो हम इसको ये इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, चौड़ाई बढ़ा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है डिस्ट्रीब्यूट रो, यानी कि हमारी जो रो है सब में बराबर हो जाएंगे। देखो डिस्ट्रीब्यूट रो और ये डिस्ट्रीब्यूट कॉलम का, तो ये हमारी जो रो और कॉलम वो एक ही हो जाएंगे पूरे कंटेंट में। फिर नेक्स्ट ऑप्शन जो आ जाता है हमारा, देखो अलाइनमेंट्स का आ जाता है। अलाइनमेंट्स के लिए हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, इसको खींच के, अब आपको समझ में आ जाएगा। या फिर हम इसको सेलेक्ट करते हैं और इसको जिस साइड भी रखना है, राइट साइड, लेफ्ट साइड, नीचे, ऊपर, ना, आप इसको सेट कर सकते हैं ये। फिर टेक्स्ट डायरेक्शन है, टेक्स्ट डायरेक्शन देखिए इस प्रकार से आप टेक्स्ट का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। अब इसको हम कम कर लेते हैं। इस प्रकार से आप यहाँ पर बीच में लेके आके इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं ये।
फिर नेक्स्ट ऑप्शन देखिए सेल का मार्जिन, कि हमारे जो वर्ड लिखे हैं सेल में वो उसके आगे और उसके पीछे कितने, कितना मार्जिन छूटा है। देखिए हम यहाँ पर इसमें क्लिक करते हैं, इसका सेल में ये डायलॉग बॉक्स हो जाएगा, तो टॉप में भी बिल्कुल जगह नहीं है और बॉटम में भी नहीं है ना, लेफ्ट और राइट साइड छूटा। अगर हम उसको ओके कर देते हैं, देखिए बिल्कुल जीरो करके ओके करते हैं ना, तो बिल्कुल यहाँ पर से फट के आ जाएगा वो, यहाँ पर बिल्कुल भी मार्जिन इसमें छूटा नहीं है ना। अगर हमको इसको जीरो एट कर लेते हैं फिर, तो ये हमारा थोड़ा सा मार्जिन इसमें छूट जाएगा। ऐसे ही देखिए आप फॉन्ट वाला ऑप्शन है, फॉन्ट वाले ऑप्शन के लिए हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको इतना सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए फॉन्ट यानी किस प्रकार से फॉन्ट करना है आपको, इनको हमको यहाँ पर आ जाता है sort by column to ascending order descending order, यानी असेंडिंग यानी होता है ए टू जेड में जमाना, ए टू जेड में आपको आपके टेक्स्ट को जमाना, और डिसेंडिंग यानी होता है जेड टू ए में जमाना, ठीक है। तो हम ए टू जेड में जमा लेते हैं, तो ए टू जेड में जमाएंगे, थोड़ा ये सीरियल नंबर इधर उधर हो जाएगा, देखना ये है ना। तो हमने यहाँ पर ए ए ए बी इस प्रकार से जमा है, इसलिए ये सीरियल नंबर थोड़ा सा आगे पीछे हो गए हैं, है ना। तो इस प्रकार से सॉर्ट कर सकते हैं आप, ये टेक्स्ट को भी सॉर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर संख्या को भी सॉर्ट कर सकते हैं ना। नेक्स्ट जो ऑप्शन है आपका देखिए रिपीट हेडर रो का है। जैसे ही बहुत बड़ी टेबल हो जाती है और उसको आपको स्क्रॉल बार बार करना होता है और आपको अगर ये पता नहीं चले कि इंग्लिश के मार्क्स कहाँ पर डालना, हमको मैथ्स के मार्क्स कहाँ पर डालना है, तो हम क्या कर सकते हैं उसकी हेडर को जो रो है हम उसको क्या कर सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं। इसके लिए हम जहाँ यहाँ पर करेंगे, देखिए स्टूडेंट डाटा में अगर हमको ये भी रिपीट करना है तो हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे, तो जैसे ही हम इसको नीचे आएंगे देखिए तो दूसरे पेज में भी ये क्या हो जाएगा, आ जाएगा। यहाँ पर मॉडिफाई आप नहीं कर सकते, ये सिर्फ रिपीट हो हेडर रो है ना, यहाँ पर आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, यहाँ पर कुछ लिख सकते हैं। इसके बाद आपको अगर ये इसको भी रिपीट करवाना है तो आप यहाँ पर इसको भी यहाँ पर कर्सर रख के इसको भी रिपीट करवा सकते हैं, जिससे देखिए आपको यहाँ पर डाटा फिल करने में आसानी हो जाएगी। यहाँ पर देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ पर ये क्लिक नहीं हो रहा क्योंकि ये मॉडिफाई नहीं होगा। ये क्या है हमारा सिर्फ रिपीट हुआ हुआ हेडर रो।